महाराष्ट्र में इन दिनों राजनीतिक घमासान चल रहा है। अखबारों में और टीवी में आप वहां की खबरें पढ़ और देख रहे होंगे। जिस तरीके से Shiv Sena, NCP और Congress महाराष्ट्र सरकार को अलोकतांत्रिक बताते हुए Supreme Court गई थी, उससे लगा था कि बीजेपी के अब पसीने छूट जाएंगे। लेकिन Supreme Court के आदेश के बाद, यानी 24 तारीख को जो Supreme Court ने आदेश दिया है, उसके बाद बीजेपी खुशियां मना रही है। अब इतने टाइट माहौल में भी बीजेपी के खेमे में खुशियां क्यों हैं, चलिए आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं मानव और आप देख रहे हैं Janta Show. बीजेपी खेमे में खुशियां क्यों हैं? खुशियां इसलिए हैं क्योंकि Supreme Court ने 24 नवंबर को महाराष्ट्र को लेकर जो टिप्पणियां की थी, उन्हें बीजेपी अपने पक्ष में मानकर चल रही है। असल में 23 नवंबर की सुबह फडणवीस ने NCP विधायक दल के नेता और sharad pawar के भतीजे Ajit Pawar के साथ मिलकर महाराष्ट्र में सरकार बनाई थी, जिसके बाद NCP के जो दिग्गज लीडर हैं sharad pawar, वो मीडिया के सामने आए और कहा कि उनकी पार्टी NCP को Ajit Pawar यानी उनके भतीजे ने तोड़ दिया है और NCP भाजपा का समर्थन नहीं करती है, बल्कि वो Shiv Sena को अपना समर्थन देगी। जिसके बाद उन्होंने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिसमें sharad pawar ने अपने आप को एकदम पाक साफ दिखाने का प्रयास किया। अब वो कितने पाक साफ हैं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। 23 नवंबर की शाम ही Supreme Court में इस मामले की सुनवाई के लिए एक याचिका डाली गई। याचिका किस किस ने डाली? Congress ने, NCP ने और Shiv Sena ने मिलकर एक याचिका Supreme Court में डाल दी, जिस पर Supreme Court ने 24 नवंबर को सुनवाई करते हुए केंद्र सरकार से राज्यपाल के राष्ट्रपति शासन हटाने की सिफारिश और फडणवीस को सरकार गठन के लिए आमंत्रण वाले पत्र को पेश करने का आदेश दिया। बस कोर्ट के इसी आदेश से बीजेपी खेमा खुश है, जबकि बीजेपी और Ajit Pawar के कॉन्फिडेंस लेवल को देखकर विपक्षियों ने अब अपना सिर पकड़ लिया है। बीजेपी की तरफ से कहा गया है कि Supreme Court के फैसले से साफ है कि Ajit Pawar ही NCP विधायक दल के नेता हैं, जिसके चलते वो NCP के विधायकों को सदन में वोटिंग के लिए व्हिप जारी कर सकते हैं। बीजेपी को लग रहा है कि कानूनी हिसाब से Ajit Pawar यानी sharad pawar के जो भतीजे हैं और NCP के विधायक दल के जो नेता हैं Ajit Pawar, वो व्हिप जारी करने की स्थिति में हैं, क्योंकि NCP ने जो विधायक दल का अपना नेता चुना है उसको सभी विधायकों का समर्थन हासिल नहीं है। इससे पहले शीर्ष अदालत ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता की दो दिनों का वक्त दी जाने की मांग को भी खारिज कर दिया था। अदालत ने अगली सुनवाई यानी 25 नवंबर को होने वाली सुनवाई के दौरान सभी दस्तावेज पेश करने को कहा है। सुनवाई के दौरान शीर्ष अदालत ने केंद्र और महाराष्ट्र सरकार को Shiv Sena, NCP और Congress की याचिका पर नोटिस जारी किया। जब तक आप ये वीडियो देखेंगे शायद उस वक्त तक केस में कोई नया मोड़ भी सामने आ जाएगा। फिलहाल बीजेपी की खुशी का कारण बताते हुए बीजेपी नेता आशीष शेलार कह रहे हैं कि Shiv Sena, NCP और Congress का प्लान कभी कामयाब नहीं होगा। Ajit Pawar NCP विधायकों को व्हिप जारी कर सकते हैं। अब बीजेपी भले खुश हो रही हो, लेकिन विपक्षियों की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा है कि ये सरकार फ्लोर टेस्ट में अपना बहुमत ही साबित नहीं कर पाएगी। बीजेपी खेमे में आए Ajit Pawar की पार्टी NCP की तरफ से खुद कई नेता इस बात को कह रहे हैं कि महाराष्ट्र में फर्जी दस्तावेजों के जरिए शपथ ली गई थी और Devendra Fadnavis जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं महाराष्ट्र के, उनके पास पर्याप्त संख्या बल नहीं है। अब विपक्षी भले बीजेपी के पास संख्या बल ना होने की बात कह रहे हों, लेकिन बीजेपी और Ajit Pawar का कॉन्फिडेंस देखकर विपक्षी भी हैरान है। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो कैसी लगी है ये भी आप बता सकते हैं। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो तो प्लीज़ पेज को लाइक कर लीजिएगा, फॉलो का ऑप्शन देखिए, फॉलो भी कर सकते हैं। और वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। कैमरे के पीछे थे मोन्टू और मेरा नाम है मानव। वीडियो आपने देखी, इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया।